नमस्कार दोस्तों, मैं varsha bhawsar, मेरे चैनल Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ भुट्टे के कीस की रेसिपी, जो एमपी का फेमस होता है। बनाना बहुत ही आसान है, लेकिन खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर चार भुट्टे लिए हैं। ये देसी भुट्टे हैं। भुट्टे मैंने अच्छे से साफ़ कर लिए हैं और साफ़ करने के बाद भुट्टों को मैंने कद्दूकस कर लिया है। तो अब इस कद्दूकस किए हुए भुट्टे में डाल देते हैं आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हम डालेंगे नमक। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो जब आप भुट्टे खरीदें तो इस बात का ध्यान रखें कि इसके लिए हमें यहाँ पर देसी भुट्टा ही यूज़ करना है और भुट्टे बिल्कुल नरम दाने वाले लें। तो गैस चालू करके गैस पे कढ़ाई रखी है, इसमें डाल देते हैं एक बड़ा चम्मच तेल और इस तेल में हम डालेंगे चार लौंग। तो लौंग थोड़ी सी फ्राई हो चुकी है, तो अब डाल देते हैं आधी चम्मच राई। इसी के साथ डालेंगे आधी चम्मच सौंफ। एक हरी मिर्च लिया है जिसे कट कर लिया है, ये भी इसमें ऐड कर देते हैं। और अब मैं डाल रही हूँ पाँच से छः करी पत्ते, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है करी पत्ते का। और पाँच सात मैंने काजू के पीस लिए हैं, तो टोटली ऑप्शनल है, अगर आप ना डालना चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। तो चला लेते हैं काजुओं को, थोड़ा सा हम इसका लाइट ब्राउन कलर कर लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है हमें इसे। तो देखिए यहाँ पर तेल में काजू जो हैं थोड़े से रोस्ट हो चुके हैं। तो अब हम डाल देंगे आधी चम्मच हल्दी पाउडर, इसे भी मिक्स कर लेते हैं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे ये bhutte ka kees, यानी जो भुट्टे हमने कद्दूकस करके रखे हुए हैं। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। करीब एक मिनट के लिए हम इसे इसी तरह से चला लेंगे ताकि सभी चीज़ें यहाँ पर अच्छे से मिक्स हो जाएं। तो देखिए सभी चीज़ें यहाँ पर अच्छे से मिक्स हो चुकी है। तो अब हम इसे कवर कर देंगे। गैस का फ्लेम बिल्कुल लो ही रखेंगे और लो फ्लेम पे हम इसे करीब दो से तीन मिनट के लिए इसी तरह से पकने देंगे। बीच बीच में हम इसे हिलाते ज़रूर रहेंगे क्योंकि जो भुट्टे होते हैं कढ़ाई में बहुत ज़्यादा चिपकते हैं। लेकिन जैसे जैसे ही ये bhutte ka kees पकने लगेगा, कढ़ाई छोड़ने लगेगा। तो अब मैं इसमें ऐड कर देती हूँ दूध। तो मैं यहाँ पर आधा कप दूध डाल रही हूँ। तो आप चाहें तो दूध की जगह यहाँ पर पानी का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसी के साथ मैं डाल देती हूँ यहाँ पर एक छोटी चम्मच चीनी। चीनी डालने से बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है इसका। तो इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं यहाँ पर। तो देखिए सभी चीज़ें यहाँ पर मिक्स हो चुकी है। तो मैं इसे फिर से कवर कर देती हूँ। दो से तीन मिनट के लिए हम इसे फिर से छोड़ देंगे ताकि जो भुट्टा है अच्छे से पक जाए। तो दो तीन मिनट हो चुके हैं, ये जो भुट्टा है पूरी तरह से पक चुका है, यानी bhutte ka kees हमारा वैसे बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ बिल्कुल बारीक कटी हुई धनिया पत्ती।
और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना खिला खिला bhutte ka kees बनकर हमारा यहाँ पर तैयार हुआ है। बहुत ही स्वादिष्ट लगता है, आप ज़रूर से ट्राई कीजिए। तो अब हम इसे सर्व करेंगे। तो बिल्कुल गर्मा गर्म bhutte ka kees बिल्कुल रेडी है। बारिश के मौसम में जब आप इसे खाएंगे तो इसका मज़ा तो दुगना ही हो जाएगा। तो ऊपर से मैं इसमें डाल देती हूँ कद्दूकस किया हुआ सूखा नारियल। और आप चाहें तो यहाँ पर नींबू का रस भी यूज़ कर सकते हैं। आप रेसिपी ज़रूर से ट्राई।